हेलो, इस वीडियो में आज हम सीखेंगे कि HTML में अगर हमने लाइन को ब्रेक करना है तो उसको कैसे करेंगे, इसके बारे में इस वीडियो में सीखेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे हम लाइन ब्रेक इसकी डेफिनेशन क्या है इसके बारे में जानेंगे। तो यहाँ पे इसकी डेफिनेशन है, HTML में br tag को किसी टेक्स्ट या पैराग्राफ में लाइन ब्रेक करने के लिए यूज़ किया जाता है। ये देखो यहाँ पे br tag use किया हुआ है, तो ये जो टैग है तब यूज़ किया जाएगा जब हमने लाइन को ब्रेक करना है। ये टैग उन सिचुएशन के लिए महत्वपूर्ण है जिसमें लाइन ब्रेक का महत्व होता है। उदाहरण के लिए कोई पोइम, एड्रेस लिखते समय टेक्स्ट लाइन को ब्रेक करने के लिए आप इस टैग का यूज़ कर सकते हैं। तो अगर हमने कोई लाइन ब्रेक करनी है तो हम ये br tag use करेंगे। Create a web page to display text with line break, तो इसको हम यहाँ पे करेंगे। ये हमने यहाँ पे नोटपैड पे HTML का प्रोग्राम लिखा हुआ है, जिसमें सबसे पहले लिखा हुआ है यहाँ पे HTML, उसके बाद लिखा हुआ है हेड, उसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है टाइटल, और यहाँ पे टाइटल के बीच में लिखा हुआ है लाइन ब्रेक्स। इसके बाद टाइटल को बंद किया हुआ है, हेड को बंद किया हुआ है, और यहाँ पे लिखा हुआ है बॉडी। तो बॉडी के बीच में यहाँ पे हमने हेडिंग टैग यूज़ किया हुआ है एच वन, और यहाँ पे हमने कुछ टेक्स्ट लिखा हुआ है। इसके बाद यहाँ पे हेडिंग को बंद किया हुआ है, एच वन को बंद किया हुआ है, इसके बाद यहाँ पे बॉडी को बंद किया हुआ है, इसके बाद यहाँ पे HTML को बंद किया हुआ है। जब हम इसको सेव करेंगे और इसको देखेंगे तो हमें क्या दिखाई देगा, ये जितना भी हमने लिखा हुआ है, जैसे ये लिखा हुआ है अमित एंड कंपनी और यहाँ पे लास्ट में याहू डॉट कॉम, तो ये जो है हमें एक लाइन में दिखाई देगा सारा ही जितना भी हमने यहाँ पे टेक्स्ट लिखा हुआ है। अगर हम चाहते हैं कि इसको अलग-अलग देखें, जैसे ये अमित एंड कंपनी ये एक लाइन में हो, इसके नीचे जो लाइन आए नियर न्यू बिल्डिंग ये इसके नीचे आए, इसके नीचे फिर ये सर्कुलर रोड आए, इसके नीचे फिर ये जलंधर सिटी आए, इसके बाद यहाँ पे ईमेल एड्रेस आए। तो इसको हम कैसे यहाँ पे लाइन को ब्रेक करेंगे, इसके लिए हम बी आर कमांड यूज़ करेंगे। लेकिन पहले हम देखते हैं कि अगर हमने बी आर कमांड यूज़ नहीं की हुई है तो ये टेक्स्ट हमें कैसा दिखाई देगा। तो ये जो टेक्स्ट जितना भी हमने बॉडी के बीच में लिखा हुआ है ये एक लाइन में दिखाई देगा। इसको करके देखते हैं। यहाँ पे फाइल पे जाते हैं, फाइल पे जाने के बाद इसको यहाँ पे सेव एज करेंगे। सेव एज पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे कहाँ पे सेव करना है, डेस्कटॉप पे सेव करना है, यहाँ पे डेस्कटॉप पे क्लिक किया। इसके बाद यहाँ पे देंगे फाइल नेम। तो फाइल नेम यहाँ पे हम कुछ भी लिखते हैं, जैसे यहाँ पे हमने फाइल नेम दिया ई आर टी, ये फाइल नेम दिया। इसके बाद यहाँ पे डॉट लगाएंगे और यहाँ पे लिखेंगे HTML, ये लिखा है, एक्सटेंशन लगाया। इसके बाद यहाँ पे इसको सेव कर देंगे। सेव करने के बाद ये देखो डेस्कटॉप पे ये आ जाएगा। तो इसको हम यहाँ पे ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद ये देखो हमने जितना भी बॉडी के बीच में टेक्स्ट लिखा था वो सारा यहाँ पे एक लाइन में आ रहा है। अगर हम ये चाहते हैं कि ये अमित एंड कंपनी ये एक लाइन में आए, इसके नीचे जो ये न्यू बिल्डिंग लिखा हुआ है ये इसके नीचे आए, यहाँ पे आए, इसके नीचे यहाँ पे सर्कुलर रोड ये आए, इसके नीचे यहाँ पे जलंधर सिटी ये आए और इसके नीचे यहाँ पे ईमेल एड्रेस ये आए। तो हम इसको ब्रेक कैसे करेंगे? तो हम यहाँ पे बी आर कमांड का यूज़ करेंगे। तो इसको कैसे करना है, इसको हम फिर प्रोग्राम पे जाते हैं। ये प्रोग्राम पे गए, ये अमित एंड कंपनी ये एक लाइन में चाहिए, यहाँ पे ब्रेक टैग यूज़ करेंगे। ये देखो बी आर लिखा। इसके बाद न्यू बिल्डिंग, यहाँ पे हम ब्रेक टैग यूज़ करेंगे। ये देखो यहाँ पे हमने बी आर लिखा। इसके बाद circular road break tag use करेंगे, ये बी आर टैग यूज़ किया। इसके बाद यहाँ पे जलंधर सिटी, इसके बाद यहाँ पे बी आर टैग यूज़ करेंगे। इसके बाद ये जो ईमेल है ये अगली लाइन में आना चाहिए। तो इस हिसाब से हमने यहाँ पे ब्रेक टैग यूज़ कर दिया है। अब देखो जब हम इसको सेव करेंगे, ये फाइल पे गए, सेव पे गए, सेव पे क्लिक करने के बाद जब हम यहाँ पे इसको रिफ़्रेश करेंगे तो जहाँ जहाँ पे हमने बी आर टैग यूज़ किया हुआ है वहाँ से ये लाइन ब्रेक हो जाएगा। ये देखो यहाँ पे इसको रिफ़्रेश करते हैं। ये रिफ़्रेश करने के बाद ये देखो अमित एंड कंपनी, यहाँ पे इसके बाद हमने बी आर टैग यूज़ किया हुआ है तो ये लाइन ब्रेक यहाँ पे होगी। इसके बाद ये लिखा हुआ है नियर न्यू बिल्डिंग, ये देखो नियर न्यू बिल्डिंग, इसके बाद यहाँ पे हमने ब्रेक टैग यूज़ किया हुआ है तो यहाँ से लाइन ब्रेक होगी। इसके बाद कहाँ पे यूज़ किया हुआ है, सर्कुलर रोड, तो ये देखो सर्कुलर रोड, ये ब्रेक हो गई ये लाइन। इसके बाद जलंधर सिटी, इसके बाद यहाँ पे हमने ब्रेक टैग यूज़ किया हुआ है तो ये देखो जलंधर सिटी पे लाइन ब्रेक हो गई है और ये जो ईमेल एड्रेस है यहाँ पे ये नीचे आ रहा है। तो जहाँ जहाँ पे हमने बी आर टैग यूज़ किया हुआ है वहाँ से क्या हुआ है, लाइन ब्रेक हो गई है। तो इस तरह से हम यहाँ पे लाइन ब्रेक टैग का यूज़ कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने ये सीखा कि लाइन को कैसे ब्रेक किया जाता है, इसके बारे में इस वीडियो में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल।